नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, भारतीय बाजार का Q2 का जीडीपी के नंबर सभी आने रह गए हैं, जैसे ही आएंगे आपको बताऊंगा। वैसे एनालिस्ट और रियूटर्स ऐसा मान रहे हैं कि लगभग 6.3% पे ये आंकड़ा आ सकता है, पिछले साल के मुकाबले थोड़ा सा गिर सकता है, बट ठीक है, जो भी होगा देखते हैं कैसा आता है। मार्केट का अनुमान अराउंड 6.3% के समथिंग का है, उसके ऊपर आता है तो बहुत अच्छा लगेगा बाजार को, कम आता है तो थोड़ा नेगेटिव सरप्राइज होगा। सेकंड थिंग, आज कहीं ना कहीं जेरोम पॉवेल साहब कमेंट्री करेंगे क्या अगले रेट हाइक्स होने वाले हैं, होंगे तो जहां तक है डेफिनेटली होंगे, क्योंकि अभी इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन में बहुत बड़ा गैप है, तो रेट हाइक्स तो आएंगे, बट आगे की कमेंट्री कैसी रहती है वो देखने वाली बात है। तो ये आज के दो मेन ट्रिगर्स हैं। फिलहाल मैं आप सभी के साथ बात करूंगा Metal Stocks के बारे में। अगर निफ्टी की बात करें तो 18,646 30 पॉइंट्स ऊपर ट्रेड कर रही है। हालांकि ग्लोबली मार्केट कैसे भी हो, हम लोग एक आउट परफॉर्मेंस दिखा रहे हैं इस समय, और जिसके पीछे का रीज़न कहीं ना कहीं अपने आप में स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ है। हमारे भारत देश की इकोनॉमी बहुत अच्छी दिख रही है वर्ल्ड वाइड अगर देखा जाए तो। इसी के चलते कहीं ना कहीं आपको भी दिख रहा है क्लियरली मार्केट में कहीं पे जहां अमेरिका के बाजार अभी लोअर लेवल्स पे हैं, वहां हम लोग कंटिन्यू अपने लाइफ टाइम हाइस पे ट्रेड कर रहे हैं। डाउ फ्यूचर्स की बात करें तो अभी 35 पॉइंट्स पॉजिटिव दिख रहे हैं आप सभी को, उसके सामने निफ्टी लगभग 30 पॉइंट्स ऊपर है। तो ये अभी मार्केट के हाल हैं। अब आते हैं थोड़ा सा मेटल सेक्टर के बारे में। तो आज के आउट परफॉर्मर हैं रियलिटी एट मेटल्स, लगभग 1.34% की रैली आपको मेटल इंडेक्स में देखने को मिल रही है। कंटिन्यू आप सभी के साथ यही कह रहा हूं कि मेटल्स चल नहीं रहे हैं, उसके पीछे का रीजन ये है कि इनकी डिमांड में दिक्कत चल रही है, बट मार्केट ऊपर आएगी बिल्कुल नहीं चलेंगे, ये पॉसिबल नहीं है। कहीं ना कहीं अब यहाँ पे रैली बनेगी और दो दिन से आप देख रहे हैं कंटिन्यू मेटल सेक्टर अच्छी खासी तेजी दिखा रहा है। Metal Stocks की बात करें तो हिंडाल्को हमारी प्रेफर्ड पिक रही है, आज बढ़िया तेजी दिख रही है, 3% ऊपर है। आप सभी को 415 के स्टॉप लॉस से बाय कराया था इस स्टॉक में। 440 का पहला टारगेट था जो कि डन होता हुआ दिख रहा है। दूसरा टारगेट 460 के लिए भी होल्ड करने की राय है। अभी प्रॉफिट बुक थोड़ा स्टॉप लॉस को ट्रेल करें, प्रॉफिट बुक करने की जल्दबाजी ना करें। Tata Steel, Hindalco, National Aluminium और वेदांता के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, तीनों स्टॉक्स को, चारों स्टॉक्स को एक एक करके कवर करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ट्रेडर्स फेवरेट Tata Steel के बारे में। तो Tata Steel के शेयर को देख लेते हैं कैसा ट्रेड कर रहा है और आपको कैसे पोजीशन बनानी चाहिए। हालांकि बाय रिकमेंड है हमारी तरफ से इस स्टॉक में भी। 109 का पहला टारगेट दिया है आपको एंड दूसरा 113 का है। स्टॉक कंसोलिडेशन कंप्लीट करके निकलने की तैयारी कर रहा है, जहां पे 109 रुपए तक आ सकता है ऊपर में। एक हमारे व्यूअर थे जिनका कमेंट आया था, भाई आप कह रहे थे कि जिस दिन भी ये एक्सपोर्ट ड्यूटी हटेगी बड़ी तेजी बनेगी, रैली बनेगी। तो जब मैं कह रहा था तब हालात दूसरे थे, जब ये एक्सपोर्ट ड्यूटी हटाई तो हालात दूसरे थे। सरकार बहुत बड़ी गेम खेल गई कहीं ना कहीं स्टील स्टॉक्स के साथ। फॉर एग्जांपल, जब एक्सपोर्ट करेंगे ही, करने से कोई फायदा ही नहीं है कंपनीज को, तो एक्सपोर्ट ड्यूटी हटा दी। घरेलू दाम ऑलरेडी ऊपर के लेवल्स पे है तो एक्सपोर्ट क्यों करेंगी कंपनीज, तो उससे उन्हें कोई फायदा नहीं हो रहा है, इसलिए एक्सपोर्ट जब हटा, एक्सपोर्ट ड्यूटी हटाई तो कोई रिएक्शन नहीं आया स्टील स्टॉक्स की तरफ से। बाकी ओवरऑल अगर टाटा स्टील के स्टॉक आपके पास है तो पहला टारगेट आपके लिए 109 का होना चाहिए, बने रहने की सलाह है। अभी आप स्टॉप लॉस रखें 104.90 का, 104.90 के स्टॉप लॉस से आपको इस स्टॉक में बाय और होल्ड करने की राय है हमारी। बाय नहीं करना चाहिए वैसे अब, क्योंकि अब आपका स्टॉप लॉस 3 पॉइंट का हो गया और टारगेट ऑलमोस्ट 2 पॉइंट का रह गया, तो रिस्क रिवॉर्ड फेवर में नहीं है। तो मेरे हिसाब से अगर डिप मिलती है तो खरीदें, अदरवाइज अब इस स्टॉक को इग्नोर करें। हिंडाल्को की बात करें तो यहाँ आज 3% की शानदार तेजी देखने को मिल रही है। वॉल्यूम्स की बात करें तो 73 लाख शेयर्स ट्रेड हो गए हैं, 92 लाख शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है इस स्टॉक में। शेयर की बात करें तो अपने रिसेंट हाई जो है 460 के, वो टेस्ट करने की तैयारी कर रहा है ये स्टॉक, और वो टेस्ट मुझे लगता है आज के सेशन में ही करेगा और वो ब्रेक करके 460 480 की तरफ भी स्टॉक जाएगा। तो यहाँ प्योर प्योर ब्रेकआउट होता हुआ दिख रहा है। फ्रेश एंट्री भी आप चाहें तो ले सकते हैं और आपकी एंट्री जहां भी हो वहां से आपका स्टॉप लॉस जो बनेगा 444 रुपीस का होना चाहिए आपका। स्टॉक में पहला टारगेट आपके लिए 455, दूसरा 460 का होना चाहिए और इस टारगेट और इस स्टॉप लॉस से आपको पोजीशन में बने रहने की राय होगी। सेकंड थर्ड स्टॉक की बात करें तो वेदांता। वेदांता को लेकर सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, कल कंपनी का एक्स डिविडेंड था, यानी परसों तक जिसने भी खरीदा है वो डिविडेंड के लिए एलिजिबल है। कल खरीदा या आज खरीदा या आगे कभी खरीदोगे तो आपको डिविडेंड नहीं मिलेगा। दूसरा सवाल ये होगा कि ये डिविडेंड आएगा कब तक, तो ये कहीं ना कहीं लॉ के हिसाब से आप मान के चलिए 10 से 15 दिन के अंदर अंदर आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट क्रेडिट हो जाएगा साढ़े सत्रह रुपये पर शेयर के हिसाब से। अब आते हैं स्टॉक के प्राइस पे। 305 के लेवल्स पे ट्रेड करता हुआ दिख रहा है, 307 का आज का हाई है। स्टॉक नो डाउट अच्छा दिख रहा है चार्ट पैटर्न के हिसाब से, बट डिविडेंड का एक्सट्रेड हुआ है, इसलिए मैं इस स्टॉक को अभी आपको अवॉइड करने के लिए कहूंगा। हो सकता है एक दो दिन और आपको थोड़ा सा डिविडेंड से रिलेटेड एडजस्टमेंट देखने को मिले। डिविडेंड से रिलेटेड अभी कल उतनी गिरावट हुई नहीं थी, तो स्टॉक में अभी वेट करने की राय होगी, यहाँ पे फ्रेश एंट्री नहीं लेने की राय होगी, बट जिसके पास वो चाहे तो होल्ड कर सकता है। लास्ट नेशनल एल्यूमिनियम के बारे में आप सभी के साथ शेयर करना चाहूंगा। नेशनल एल्यूमिनियम पे, अ, 78 रुपीस के लेवल्स हमने कल आपको बोले थे, 76.75 पे ट्रेड कर रहा है अभी, और स्टॉक आपके लिए 78 के अराउंड आता हुआ दिखेगा। अगर 79 का लेवल निकलता है स्टॉक में तो 83 रुपीस तक ऊपर में जाएगा। तो इस पो-, इसी इन लेवल्स के साथ आप इस स्टॉक में पोजीशन को मेंटेन रख सकते हैं। तो ये मेरी वीडियो Metal Stocks को लेकर, होप आपको समझ और पसंद दोनों आई होगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.